हेलो फ्रेंड, मैं कविता वर्मा एक बार फिर से आप लोगों का हमारे चैनल में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो हम ये ब्लॉग नेक्स्ट ब्लॉग से कंटिन्यू कर रहे हैं। तो हम लोग गांव आ रहे थे, गांव का घर हम लोग पहुंच गए थे और दीपावली के दो दिन के बाद हम लोग आए थे घर और आज शाम को पहुँचे और नेक्स्ट डे नया छठ पूजा का नहाए खाए है। तो यहाँ आने के बाद सब लोग मिठाई खाने की तैयारी में थे। तो दीपावली का दिन था तो सब लोग बस मिठाई खा रहे थे। और हमारे घर में लक्ष्मी पूजा होती है हमारे गांव में, तो हम लोग शाम को पहुँचे थे और यहाँ पे देख सकते हैं पापा और हमारी ननद सब लोग, मेला लगा हुआ है बगल में ही, तो लक्ष्मी पूजा का मेला सब लोग बस खा पी रहे थे। उसके बाद नेक्स्ट डे सुबह को हम लोग, हम तीनों बहू रानी सब तैयार हो गए थे और क्योंकि हम लोगों को पूजा करना था इसलिए हम लोग शाम को आए थे। और यहाँ पे लक्ष्मी माता का मूर्ति बैठाया जाता है हमारे गांव में, बहुत मतलब शुरू से ही, जब तक हम जब हम लोग का शादी भी नहीं हुआ था तब से ही यहाँ पे लक्ष्मी माता का मूर्ति बैठा है। तो पहले तो यहाँ पे इसी गांव के घर में छठ होता था तो हम लोग यहाँ पे पूरा रहते थे, लेकिन अब होता है कि गांव घर में नहीं होता है, अब घर पे ही होता है छठ। तो यहाँ पे देख सकते हैं लक्ष्मी माता का मूर्ति बहुत ही अच्छा लगता है और लक्ष्मी माता का मूर्ति हर जगह नहीं बैठाया जाता है, बहुत कम ही जगह पे लक्ष्मी माता का मूर्ति बैठाया जाता है। तो बस इसी कारण हम लोग पहले आ जाते हैं ताकि पूजा पाठ भी कर लें और जो मेला वगैरह लगा हुआ रहता है तो वो सब भी इंजॉय कर लें, बच्चे लोग भी, भी इंजॉय कर लेते हैं और ज्ञान को तो बहुत मज़ा आता है। तो यहाँ पे हम लोग बस पूजा पाठ कर लिए थे। उसके बाद यहाँ पे माता से प्रार्थना वगैरह कर रहे थे और लक्ष्मी माता का मूर्ति का पूजा करने के बाद ये हमारे गांव का पुराना मंदिर है, तो यहाँ पे भी हम लोग पूजा कर रहे थे। बजरंगबली का मंदिर है, तो यहाँ पे है कि बस लक्ष्मी पूजा में ही हम लोग आते हैं, तो लक्ष्मी पूजा के दिन ही हर जगह मंदिर में पूजा कर लेते हैं, क्योंकि हम लोग यहाँ गांव की बहू हैं तो उतना ज़्यादा फ्री मतलब नहीं है कि हमेशा जब मन जब बाहर निकलो, ऐसा कुछ नहीं होता है। बस पूजा पाठ हुआ, मंदिर वगैरह में पूजा करना हुआ तभी घर से बाहर निकलते हैं, वरना नहीं। यहाँ तो मतलब छत पे भी हम लोग बहुत कम ही रहते हैं, वो भी सर पे पल्लू लेकर छत पे थोड़ा बहुत रहना होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा ऊंचाई में मंदिर था तो हम लोग बस चढ़ के पूजा कर रहे थे। पूजा करने के बाद हम लोग आ गए थे घर और यहाँ पे थोड़ा बहुत फ़ोटो शूट वगैरह कर रहे थे। उसके बाद आते के साथ हम लोग लग गए काम पे। आज नहाए खाए, छठ पूजा का नहाए खाए का दिन था और आज ही रात सुबह में मतलब नेक्स्ट डे माता का विसर्जन भी होता है। माता जो दीपावली के दिन ही बैठाया जाता है। तो हम लोग बस माता का विसर्जन जब हो जाएगा उसके बाद हम लोग भी निकलेंगे। तो यहाँ पे कद्दू सब छील लिए थे, क्योंकि देख सकते हैं बहुत सारा आज लंबा फैमिली भी हो गए हैं तो बहुत सारा सब्जी भी बनने वाला है। और कद्दू भी देख सकते हैं बहुत बड़ा बड़ा है। तो बस हम लोग यही बोल रहे थे कि लगता है कि चाकू ही टूट जाएगा, तो बस तो फिर भी किसी तरीके से काट लिए थे। उसके बाद यहाँ पे सब मिलकर बना रहे थे। यहाँ पे कद्दू की सब्ज़ी बनती है और दाल और दाल में कद्दू भी डाला जाता है। चना की दाल आज बनता है नहाए खाए। वैसे तो आप लोग बिहारी होंगे तो सब लोग जानता है, हर घर में होता है। तो कद्दू की सब्ज़ी भी बन गई थी और इधर पे पकौड़ा छान रहा था। मतलब तीनों बहू अपना अलग अलग काम, कोई सब्ज़ी बना रहे थे, कोई पकौड़ा छान रहे थे, तो कोई कद्दू की सब्ज़ी, कोई ये आलू गोभी की सब्ज़ी, इसी तरह से सब मिलजुल कर बस बन गया। और यहाँ पे मम्मी का हो गया था, जो मम्मी लोग खा, मम्मी पहले प्रसाद खा लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग घर पे खाते हैं। तो पहले सबसे पहले बनने के बाद यहाँ पे प्रसाद ही देख सकते हैं, मम्मी को दे दिए। उसके बाद मम्मी बैठ गई थी खाने के लिए और जितने भी घर के बच्चे होते हैं सबको बैठा लेते हैं। और ज्ञान भी बैठा हुआ था वो दादी के साथ, वो भी थोड़ा बहुत खाया। तो इस दिन हम सूट तो ज़्यादा किए थे, लेकिन ज़्यादा काफ़ी टाइम हो गया, बहुत सारा डिलीट भी हो गया, तो बस ज़्यादा सूट भी नहीं, किस वीडियो नहीं डाल पा रहे हैं, जितना भी हल्का फुल्का सूट हुआ था। उसके बाद यहाँ पे हो गई थी शाम, तो सब मिलकर बस यहाँ पे एंजॉय कर रहे थे। कुछ कुछ मतलब मार्केट से, मार्केट क्या घर के सामने में ही मतलब मेला लगा हुआ था, जब जिसको मन हो अपना चाउमीन हो, चाट हो, जो भी हो खाए जा रहा था। तो आज के दिन तो हम लोग खाना भी घर पे नहीं खाए थे, मतलब यही सब चीज़ से समोसा चाट वगैरह सब रात भर यही सब खाते पीते इसी तरह से। और यहाँ पे भजन वगैरह भी होता है, तो बस वही उसकी आवाज़ से हम लोगों को नींद भी नहीं आती है। तो मतलब दो चार दिन यहाँ पे जागरण ही होता है, मतलब दिन रात प्रोग्राम भी होता है, उसके बाद भजन वगैरह दिन भर होता है, तो वही सब हो रहा था। और ज्ञान तो अभी नज़र आएगा नहीं, वो पापा के साथ बाहर में घूम रहा था, वो देखता है उधर जागरण वगैरह होता है तो वही सब देखने में उसको मज़ा आता है। तो बस ज्ञान को हम बुला ही लेते हैं, क्योंकि उसको खिला देते हैं, क्योंकि बाद में फिर मतलब खाना नहीं चाहता है। सब लोग खाते देख कर फिर वो खाने के लिए तैयार होता है। तो सब लोगों का फेवरेट यहाँ चाउमीन आ गया था, तो हम लोग अभी समोसा और जलेबी भी खाए थे। उसके बाद फिर यहाँ पे चाउमीन आया था, तो चाउमीन मतलब चाउमीन देखकर तो सबको पसंद आता है। तो ज्ञान भी बोल रहा था शाम से कि माँ हमको चाउमीन खाना है, तो बस उसको भी हल्का फुल्का खिला देते हैं। तो ज्ञान पापा को देखते ही पापा की गोद में चला गया, बोला पापा हमको झूला झूलना है, ले चलिए। अभी कितना चाचू के साथ झूला था, फिर भी इसको मन नहीं भर रहा है, फिर गया झूलने के लिए। मतलब यहाँ पे रहने के बाद उसको ध्यान वहीं पे लगा हुआ है, देख सकते हैं खड़ा है पापा के साथ, वो फिर झूलेगा। हाय बोलो।
स्माइल डुगू।
तो ये नेक्स्ट डे सुबह सुबह है, माता का भी विसर्जन हो गया था, माता मंदिर से उठ गए थे, हम लोग सुबह रेडी हो गए हैं। अभी हम लोग फ्रेश भी नहीं हुए हैं, बस घर जाकर ही सब लोग फ्रेश होंगे। सुबह का बज रहा है सात, बस माता का जब विसर्जन हो रहा था चार बजे ही माता उठ रहे थे अपने स्थान से, तो हम लोग जग गए थे। उसके बाद यहाँ पे हम लोग रेडी हो गए, क्योंकि फिर नहा छठ पूजा का जो है सारा काम वगैरह भी करना है वहाँ जाके भी।
आपका स्टोरेज नहीं है डाउनलोड तो हो जाता है। नीचे का ऑप्शन है डाउनलोड।
और ये दूसरा दिन खरना का दिन होता है तो वहाँ पे भी सारा काम पड़ा है तो हम लोगों को सुबह सुबह जाना है क्योंकि सुबह सुबह अगर जाएँगे तो फिर सब काम है, करना होता है, जो भी होता है, गेहूँ पिसाना, गंगा जल वगैरह लाना होता है। तो बस हम लोग निकल गए थे घर से बाहर और सुबह सुबह ज़्यादा नहीं, आधा घंटा लगता है जाने में। तो यहाँ पे आ गए थे। यहाँ ये हमारे हस्बैंड के दादाजी हैं तो ये मंदिर में ही ज़्यादातर बैठे रहते हैं। तो बस हम लोग आए, जा रहे थे तो फिर यहाँ पे दादाजी को प्रणाम कर रहे थे कि घर पे नहीं थे दादाजी, यहाँ मंदिर है, यहीं पे हम लोग पूजा कर रहे थे। तो बस पूजा, दादाजी को प्रणाम करके बस हम लोग अब निकल रहे हैं।
छोटे के जितना जल्दी भेजिए तो चल जा बउआ दने चाहे चाहे कर लिए
उधर विंडो सीट पे जाने इधर आ जा बेटा, उठ तो हमको इधर आना।
पापा इनको दे दीजिएगा। हाँ। गाँव से निकल गए।
हम लोग निकल रहे हैं।
ट्रेन में चढ़ने का मौका मिला है। क्या जी?
जान भी जा रहा है। भाई भाई। वाह क्या मंदिर।
लक्ष्मी माता के लक्ष्मी माता के।
मुँह भर गया था ना।
तो हम लोगों को रास्ते में माता का विसर्जन भी देखने को मिल गया था। माता का भी विसर्जन नहीं हुआ था तो बस यहाँ पे जाम लगा था, लगा हुआ था तो हम लोग रुक के देख रहे थे। और बस घर पहुँच गए थे। घर पहुँचने के बाद सब लोगों ने जल्दी से खाना पीना खा लिया। उसके बाद मम्मी लग गई यहाँ काम पे। गेहूँ धोया हुआ था, बस हल्का सा चुन कर पिसाना था। तो बस वही सब लोग अपने अपने काम में लग गए। शाम का खरना का पूजा होने वाला था। तो बस <clears throat> तैयारी तो हो रही थी, लेकिन कुछ ऐसा कारण हो गया था जो कि हमारे घर में बस छठ पूजा आधा ही होकर रह गया। नहाए खाए और खरना हुआ, उसके आगे हमारे घर में छठ पूजा नहीं हुआ और क्यों नहीं हुआ तो फ्रेंड्स ये सब बातें हम अगले ब्लॉग में करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thank you.